नमस्कार दोस्तों, चलिए करते हैं Paytm share का टेक्निकल एनालिसिस और देखते हैं कि इस शेयर में क्या अभी यहाँ से एक भयंकर गिरावट आ सकती है या फिर इस शेयर में यहाँ से एक अच्छी तेज़ी आएगी। और ये भी डिस्कस करेंगे कि इस शेयर में हमारे बेस्ट बाइंग लेवल्स कौन से रहेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, कल के वीडियो में मैंने आपको कहा था कि इस शेयर में 719 रुपीज़ का जो लेवल है, ये वाला लेवल एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है। और दोस्तों, आप इस शेयर को तभी बाय करना जब ये शेयर 719 के ऊपर स्टेबल हो जाता है। तो आज आप देख सकते हो दोस्तों, आज भी इस शेयर ने इसी लेवल पर रेजिस्टेंस फेस किया। आज सुबह तो ये शेयर इसके ऊपर गया था थोड़ी देर के लिए, पर उसके ऊपर ये शेयर स्टेबल नहीं हो पाया और उसके बाद इस शेयर में हमें एक बहुत भयंकर गिरावट देखने को मिली। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि जैसे ही ये शेयर 719 के इधर पहुँचता है, उसके बाद इस शेयर में जो सेलर्स है वो एक्टिव हो जाते हैं। तो यहाँ पर 719, 720 का लेवल इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। पहले भी आप देखो कई बार ये शेयर इसी लेवल पर रेजिस्टेंस फेस कर चुका है और अभी लगातार तीन दिनों से ये शेयर इसी लेवल पर रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। तो यहाँ पर 719 का लेवल एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। दोस्तों, अगर हम बात करते हैं इस शेयर में सपोर्ट की, तो यहाँ पर ये वाला जो लेवल है सिक्स फोर्टी थ्री रुपीज़ का लेवल, ये लेवल एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है क्योंकि यहाँ पर आप देखो पहले भी ये शेयर इस लेवल पर सपोर्ट ले चुका है। दोस्तों, आइए अब हम अप्लाई करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट इंडिकेटर्स और देखते हैं ये इन इंडिकेटर्स में हमें क्या चेंजेस देखने को मिला है। तो दोस्तों, यहाँ पर दोनों इंडिकेटर अप्लाई हो चुके हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो एम ए सी डी में हमें लगातार नेगेटिव हिस्टोग्राम जनरेट होते हुए दिखाई दिए हैं और यहाँ पर दोस्तों जो एम ए सी डी के नेगेटिव हिस्टोग्राम का साइज़ है वो भी लगातार बढ़ते जा रहा है। तो ये एक बहुत ही बुरी चीज़ है। और दोस्तों आर एस आई भी लगातार वीक होते जा रहा है और आर एस आई अब पचास के इधर आ गया है। तो हम कह सकते हैं कि दोनों टेक्निकल इंडिकेटर्स बेरिश दिखाई दे रहे हैं। दोस्तों, आइए अब हम देखते हैं कि इस शेयर में क्या अभी खरीदारी करने का सही मौका आ गया है। तो यहाँ पर मुझे लगता है कि आपको इस शेयर में खरीदारी नहीं करनी चाहिए क्योंकि दोस्तों आज भी इस शेयर में हमें एक बेरिश कैंडल जनरेट होते हुए दिखाई दिया है। आप देख सकते हो आज जब हमें इस शेयर में सुबह ओपनिंग तो अच्छी देखने को मिली थी, ओपनिंग के बाद एक अच्छी तेज़ी भी आई थी, पर दोस्तों उसके बाद यहाँ पर सेलर्स बहुत ज़्यादा एक्टिव थे और उसके बाद हमें एक भयंकर गिरावट देखने को मिली। तो यहाँ पर इस शेयर में बेरिश कैंडल जनरेट हुआ है, साथ ही इस शेयर का एम ए सी डी भी बेरिश हो गया है, आर एस आई भी बेरिश है और ये शेयर रेजिस्टेंस भी ब्रेक नहीं कर पा रहा है। तो मुझे लगता है कि आपको अभी इस शेयर में खरीदारी नहीं करनी चाहिए। जब तक ये शेयर अपना रेजिस्टेंस हाई वॉल्यूम के साथ ब्रेक नहीं करता तब तक आप इस शेयर में खरीदारी मत कीजिए, क्योंकि दोस्तों अगर ये शेयर रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं करेगा तो ये शेयर हमें सिक्स फोर्टी थ्री रुपीज़ तक भी मिल सकता है। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ये वीडियो का एजुकेशनल वीडियो था इसलिए इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। धन्यवाद।